अब ट्रोदी बात करता है जमीनस्तर की सानु चाधरी बात करता है किसानों के मां, स्वाभिमान और सम्मान gekता है वो अलग जगाए हुए है जिससे मंदड़ियों के पैर उखड चुके हैं किसान साथियों मंदड़ियों ने आप लोगों को वो सारी परिशानिया दी हैं जिसके आपने कल्पना भी नहीं कियोगी आप लोगों को एक तरीके से उठते हुए की तरह पैर छीच के नीचे के मार जिसे आप करहा उठे हैं लेकिन सौनु चौधरी आपकी लड़ाई को खुद अपने कंदों पर लेके लड़ रहा है और यकीन मानिये किसान साथियों इन से स्विश्च पार पार सकता है और वो भी आप लोगों के स्वयोगते तो अब उठ जाओ खड़े हो जाओ और लट ग अगर आप लोगों को यही आलू बेचना था तो फिर आप मई में बेचना बहाना बनाकर आप लोगों के अंदर से घबराट पैदा कीती हो और आलू जो है निकलवाया था लेकिन सौनु चौधरी आप लोगों के लिए एक ऐसी नजीर बनकर ओब रहा है जिसकी आपने अपना नहीं की होगी कोफिस वानु चौधरी में दिसंबर के महीने से लेकर जनवरी के महीने तक आते आते दूसरे पानी पर यह कह दिया था आलू आपका पंद्रसों सोले सुरू वक्रती कर्टा बिकेगा किसान साथियों घबराना नहीं और यह वही लोग हैं जो इस समय अपना बार में गिरावट हो, cold storage 80% लोड हो और मंडियों में लोकल से लेकर south में जबर्दस डिमांड देखी जा रही हो साथी जो अगयती फसल जो किसानोदार लगाई जाती है जिन जिन स्टेट्स में चाहें वो करना तका हो पर अंजाव या नाचल पर देखों वो सब ज जद में किसंद कितने किसान आएंगे ये देखने वाली बात होगी और हमारा एक प्रयास रहता है क्योंकि जो टेजी का बबंडर या तूफ़ान उठे उसमें सभी किसान सामिलों और इसी वज़े से सौनु चौधरी आप लोगों के लिए रात में जू जो लेकर आता है कि देज भर में दिन भर में क्या क्या जतीफि़नें चलना है कौन से स्टेटमर रहे हैं और किस इस्तिती में हमारे और आप लोगों को अच्छारा सो दोज़ारवे प्रती कष्टा दाम लेने हैं तो आप अपने भाई के साथ कंदे से मखंदा मिलाका जुते रहे क्योंकि मैं इस तावे के साथ कह सकता हूँ हजार बारास वर पे कट्टा के जिस तरीके से आप उलिच रहें से आलू को ये दिसंबर तक भी चलेंगे लेकिन सितंबर अक्टूबर के महीने के दोरान आलू अपने पीक पर होगा और ऐसे मैं इस पीक में कितने किसान जो है मौके का फायदा उठाएंगे ये देखने वाली बात होगी क्योंकि मैं अकसर देखता हूँ कि जब आलू में तेजी आती है तो किसान जो है और बढ़ जाते हैं और जो है सफल किसान वही कहलाते हैं जो उस मौके का भी फायदा उठा लेते हैं जब हमारे द्वारा 1516 पर प्रती कट्टा की कही जा रहे थी तब कई लोगों को यह उम्मीद नहीं थी कि आलू 1516 पर प्रती कट्टा बिग जाएगा और फिर जब बिग गया तो हमने देखा कि तो है विका किस्की वज़े से और लेने के बाद में और अगर शौर पे गर तो सवनु की वज़े से इसको आप लोगों को निकलना हो तो कि तो कि मैं आज भी इस बदर पर कह रहा हूं कि आप लोगों के अंदर जिस समय पर खुदा ही हो रही थी तो आप लोगी किस्तान जब मैं खेतों में जा था था तुम यह कहते थे सवनु मरवा मत देना तो कि कुमारे पाब 15-16 रुपे प्रती कटा है कि तुम तो के कोल्ड के गेट 1200 से खिलवा रहे हो और 800-1000 रुपे कटा खितों से बिकवा रहे हो कहीं ऐसा नहों सवनु चादरी उल्टा हो जाए और जो हम मारे जाएं लेकन उसके बाद में आलू ने जो रफ्तार पकड़ी फिर आप लोग ही कहने लगे सौनु भाई अब तो हो गया अब क्या करना है आगे क्या करना है जैसे जैसे समय बढ़ता गया आलू के रेट बढ़ते गए और आप लोगों को आलू अच्छी दरों पर बेखने का मौका भी मिला जिस आलू के आपने कलपना कीती के 600-700 पर कट्ट में हुए सौदे भी हैं कई लोग हमें यूट्यूवरों पर पिछड़ उचलते हैं कि मतलब जो सौदे हो रहे हैं जो हम आर्तियों को बेशते हैं कि आज किसानने इस रेट पर हमें सौदा दिया है अब आलू लोड करें करें उस परची को वामाल कर देते हैं जिसने उन्य किसान को रेट मिल जा ना तो किसान कभी भी अपने आलू को जो है रोकेंगे नहीं वो जो है बेचेंगे लेकिन जिस तरीके से आप लोगों ने गबराच प्यदा किये ना आज किसान जिसकी उम्मीद थी कि मेरा आलू 1516 रोग प्रतिकटा भी जाएगा उस उम्मीद को तुम से निकलती ठोक देगा तो उसके तुम साड़े 1400 की दे रहे हो लेकिन जो कुछ भी नहीं है जिसका पास में आलू है उसके तुम हम जिना उसमें कमियां बताकर उसके लूटने का काम कर रहे हो खैर किसान सातियों ये तो सदा से ही चला आया है लेकिन आप लोगों ने जो द देखा था उससे तो आज आलू 1300, 355 की दरपर विकरा है कहीं कहीं 1200 की दरपर विकरा है लेकिन ये भी रेट किसान सातियों अगर देखा जाए न तो ये भी कम नहीं है क्योंकि तुमारे जो मन्सूवेते हैं कि हम संतुष हो जाएंगे 500 या 600 या 700 की लागाता दिये प्रती क तागी तो 900,000 विक्ता रहेगा इसके बेखा होगा लेकिन आप ये ध्यान रखिए आप जिसकी वीडियो देख रहे है न वो इस फिल्ड का बेताज बास्ता है जिसने आप लोगों के खातिर गुजरात से लेकर बंगाल और उस्तर प्रदेश में खाक छानिये खेतों की जा बता रहे थे आप लोगों को कौन सी दवाई लगानी है ये भी बता रहे थे ताकि आपकी एक पसल सुरक्षित तरीके से हो आपको वो सारी जानकारी दे रहे थे ताकि आप एक अच्छा सा उत्पादन करो आज किसान साथियो मुझे बड़ा दुख होता है कि आप लोग ज चाहेंगे कि आप लोगों का आलू जो है तेज दरो पर देखे पता भी नहीं चाहेंगे और अगर किसान साथियो मुझे को सभी को पता है कि जब तक तीन चार पांच नहीं करेंगे एक व्यापारी तब तक आप भी अपने आलू को नहीं चोड़ेंगे तो ऐसे में ये लो उमीद को आप लोगों की इन लोगोंने तोड़ा है आने वाले दिनों में इनके कमर इस तरीके से तूपेगी ये जो है करहा भी नहीं पाएंगे किसान साथियो आज मैं आप लोगों के सामने कुछ ऐसे तथ्वी सामने रखने वाला हूं जिससे आप लोग आलू की बिक्र क्योंकि हासन जिस भसल के नाम से आप लोगों को कई लोग दराते हैं दमकाते हैं उसका कोई भी ओचित नहीं रह गया कितने भी खट्टे आएं कितने भी गाड़ी आएं लेकिन आपके उस्तर पर इस आलू साउथ की मंडियों में परकराब उसी रेट पर दिख रहा है जि दो-चार दिन में लड़कने लग जाएगी और जो पीक किस्ते कहते हैं क्योंकि वहां पर पैदावार में पहले सही कमी थी अब देख लिए आगरा के आलू में कोई जरावट आई है नहीं आई तो ऐसे में आप लोगों को जब दिखा कि यह हासन पूरी तरीके से मतलब ज जब कि वहां पर उना हमाचल प्रदेश के लिए अंतरगत एक जिला है और जो है घोशय अरफूर पंजाब के अंतरगत एक जिला है डोनों ही जिलों में इस समय पर कल देश साम से हो रही भारी बारिश से चारों और पानी-पानी हो गया है तो ऐसे में आप मेरे पीछे दे दिन तो चाहिए चाहिए उसके बाद में आलू की बोवाई होगी तो कम से कम अब जो है एक महिना जो है आलू की बोवाई जो है लेत हो गई और इस आलू की बोवाई लेत होने से आपको आलू के अच्छे भाव भी मिलेंगे और जो घबराट है वो आप लोगों की खतम भ परबाद हुए है जिसके चलते मंडियों में सबजीयों की जो गाड़ियां है उनकी अराइवल है वो काफी कम हो रही है और दिन परती दिन जब अराइवल कम हो रही है तो पीमत बढ़ती जा रही है जिस लोकी को अभी दो दिन पहले 20 या 30 रुपे किलो खरीद रहे थे आज वही लोकी जो है चालिश दे पचास साथ रुपे किलो तक मिल रही है और भी साथ सत्तर रुपे किलो खो गोई तो ऐसे मैं क्योंकि आलू 30-35 रुपे किलो मिला है तो लोग जो से ही ज्यादा प्रिफैंट दे रहे हैं ताकि कुछ ना कुछ जो है रहत मिले अब किसान साति कई लोगों को यह अगर तीजी की बात हमारे दोरा की जाती ही तो बहुत बटा ज़टगा लगता है ज़ह तक से लोगों को लगता है किसान साथियो जो क्यों कि आज के दोर में भी आप लोगों से आलू खरीब हरीब कर उसकी कटाई कराने के बाद में बढ़िया माल की दुबारा से पैकिंग करके हूसे म chuckling में रख देते हैं झिससे आने वाले दिनों में एक मौटा मौनाफ़ा कमाएंगे अब किसान साथ ये कैसे कमाएंगे क्योंकि इस समय पर अगस्त के महीने में जो कि जुलाई में निकासी कम हुई थी वो अगस्त में एक बड़े इस्तर पर पहुंच गहीं अगर आज हम जो हैं जो कोल्ड इशोय कुल लोड हुए थे मैं पूरे की बात नहीं कर रहा हूँ मैं फुल लोड हुए थे 80% ही कुल इशोये फुल लोड हुए थे बाकि सब आप लोग जानते हैं कि पैड़ावार में गिराबट थी तो 80 मैंसे आज की डेट में सुगर फ्री कुल्ड हूँ या जूट के कुल्ड हूँ सम मैंसे निकासी 57-58% पहुँच गई है और अगर हम इसमें 20% बीज जोड लें तो फिर आलू कहां है दिमाज से काम लीजे दिमाज से सोचे किसा अंदर दियो इस जो आलू की जो कम बचा है इसको लेकर अभी महिने हैं आप लोगों के लिए पूरा सेप्टेंबर, अक्टूबर, दिमाज सेप्टेंबर अक्टूबर में आलू अपने पूरे पीक पर होगा, अब इस पीक में आप किसान सामिल हो पाते हैं ये देखने वाली बात होगी, क्योंकि जिस तरीके से हमें दिखाई दे रहा है कि आलू अठारसों दोजार रुपे प्रती कट्टा सेप्टेंबर, अक्टूबर हम दिख सकता है, तो उससे हम इस परकार से आशा भीन हैं और हमारा अनुमान है बगवान तो हम हैं नहीं, अगर आप किस्वानु वह यह होगी, तो सभी फैक्टरों पर हमने पूरी तरीके से नजर डाली है, क्योंकि नजर से ही और उसका आइडिया लग जाता है, और इसके साथ ही अगर हम देखें तो किसान साथी वह स्क्राद पच्छे में भी आलू की खपत होनी है, नवरात्रों में भी खपत होनी है, जो हर पर इना, नवंबर उसे भी आप सामिल कर लिए, तो तीन महीने हो गए आपको पासना लख्छ से आलू की बिक्री करने के लिए, और आलू बचा है, बहत कम, तो इसका बरतूर फैदा सिर्फ वही लोग ले पाएंगे, जो कि आलू को अपने पास रखेंगे, अब देखो कि अपने अलू की बिक्री कर सकते हैं, दूसरे पर आरोप लगाने के अपेचाल, लेकिन जिनके पास में, आएके दूसरे सादन है, सब कुछ उनके पास में है, तो वो लोग थोड़ा पेसेंस और धहर बना के रखें, और देखिए, चाहें आप के पास में 15,000 कटे हो, 20,000, 30 सादन हो, 20,000, 40,000, कितने भी सकते हैं, मैं कभी नहीं चाहूँगा कि आपका 1314 सुर्वत प्रिसी कर्टां बेचे हैं, और देखना तो भाईया बुरे पर घुला लटाओ, द्यापरी पास में, आरती है काजने के लिए तैयर वेटे हैं, लेकिन एक बात याद रखेंगे, जितने आप मंडियों में अरायवल कम रखेंगे, जितनी गाडियां कम रखेंगे, और 8-10 दिन आपने आलू को नहीं बेचेंगे, किसान साथी और ज्यापरी बाईयों, नहीं लोटिंग करेंगे 10-12 दिन, 10-12 दिन किसान अपने आलू को बेचने पोल्ड पर नहीं तो इसके आलू की खपती बढ़ रही है, प्रसे गर में आप जो है आलू बड़े चाव से खाया जाने लगा है, तो इसके आप समझे लिजे कि आलू में और ज्यादा तेजी आएगी, अब किसान साथियों, इसके साथ ही कुछ मंडी भावों पर नजर डालेंगे, तो मंडीय में साथ में तो अपने आप ही तेजी बरकरार आलू की बनी हुई है, आगरा के आलू की अच्छी घासी जो है, डिमांड है और डिमांड होने की वज़े से इसके दामों में भी पचास से एक रुपे प्रची क्लोराम का बिबन मंडियों में इजाफा हुआ है, ताती अगर चेंड़ी मंडी में किसान साथियों आज जो है 14 गाड़ियों की आवक हुई है, आज 100 पे की तेजी देखी गई है, आज किसान साथियों कई बोल देता है, डेट बताए किजिए, आज जो है डेट है 29 अगस्त 24 और समय हो रहे हैं, 9 बच कर 27 मिनाट रात के, और चेंड़ी म मदर्य मंडी में आज जो है आगरा के आलू, 36 और समय हो रहे हैं, वहिं बैंगलोर के मंडी के बात रहे हैं, तो बैंगलोर की मंडी में बैंगलोर अगर इस तरीके से देखें तो बैंगलवर मंडी में आज 50 रुपे की तेजी दर्ज गी वेगी तो मुंबई मंडी की बात गरेंगे तो मुंबई मंडी में आज 25 गाड़ियों की अराइवल हुई थी सकता 20 रुपे की दर्फर की अर आज 35 रुपे की तक में मंडी तो मंडीक है मंड़ियों में लेकिन आप लोगों को तोडने का में लोगों दोारा किया गया था अब आप समझ भी जा नासिक की मंडी में किसान साथियों 20 गाडियों की आवक हुई है 29 रुपे किलों से लेकर 31 रुपे किलों तक आलू बिके हैं अकोला मंडी में 28 रुपे किलों से लेकर 30 रुपे किलों तक आलू बिके हैं शलाए जयापुर मंडी की बात करेंगा तो जयापूर मंडी में आज 90 गाड़ियों की आमदनी हुई थी, चौवीस रुपए किलो से लेकर 26 रुपए किलो की तरपर किसां साथियों आलु बिके हैं, कांपूर के मंडी में आज बुल्ला आलु 20 रुपए किलो से लेकर 21 और ऐसे में कई लोगों के सोजाब भी आते हैं कि सोनु भाई आलू को लेकर किसानों को निकालने के लिए कहिए हैं ताकि हम आलू को खरीद लाएं और राइट वही लगाएंगे बोली हो चाहें जैसे हो कई लोगों पर तो कोल्ड मालिक जो हैं चुकि अब कोल्ड इस्टोरियों में आवाज बाउंस होने लगी है चेंबर के चेंबर खाली हो चुक हैं तो अब उन लोगों को आलू में कुछ खरीद कर पैसा इंवेस्टमेंट पर रहे हैं अगर जो मंदा ही आने वाला है तो यह व्यापरियों कोल्ड मालिक आलू क्यों खरीद रहे हैं कभी आप किसानों ने इस बारे में विशार दुमर्श किया है किया हो तो गहराई से सोच कर बताना और जो भी लोग कमेंट करते हैं एक बात याद रखना यह किसान नहीं हैं यह सिर्फ या तो पोल्ड के मैनेजर मुनिन हैं या छट्टा दलाल व्यापरिया हैं क्योंकि कि सिर्फ देश बर्मे आलू की क्या गटिक दिया चल लही है आलू कि किस तरीके से हमें अच्छे रेट मिल सकते हैं किस यूट्यूबर के सारे हमारा भला हो रहा है वो किसान जो है अपने आप बहली बाती जानते हैं लेकिन जो लोग आज इस कमेंट को कर रहा है उनके लिए ट अभी इस समय पर भाव चले न उसे जल्दी से आलू को बेच वाज के माला माल हो जा क्या पता आगी क्या हो बाई दूसरे पर आरोफ तुम लोग लगा रहे हो तो फिर अपने आलू को बेच क्यों नहीं रहे बेच हो नहीं किसानों के अंदर डर पैदा करोगे किसानों का आलू सस्ती तरहों पर खरीद हो गए और फिर किसान जब बेच जाएगा तो फिर तुम उसे मौटा मुनाफर मंदियों में भीच कर खमाओगे लेकिन सौनु चौदरी के होते हैं तुमारे मंज़ों के कभी सफल नहीं हो पाएंगे वो बात अलग है किसान जो अपनी तरफ से लूट मार कर रहे रहें उलीच रहें गोरे पर गुलाल की तरह अपने आलू के अपनी मेहनत की कमाई को तो बहुत है लेकिन बाहनों चौदरी कभी नहीं चाहेगा कि किसान का अलू तुम लोग जो है इस तरीगे से लोग तो उनुचा अनु चाहेगा किसान का अलू 1802, विडियो को सभी दोस्तों के साथ बाट से फेस्बीक प्रपों में शेयर जरूपी दोगा है